तार्ग तन्वीर और अब देखे रहेंए प्रोग्राम किसान का पाकिसान नादीन आज हम आई हूँ है अली इन आज की आद ग Yang कभी हैं अली जो करन का जिखेंघें थो जो नेट आँ अर इसान में बड़े कामाने पर अनार किसे इसया उड्रब चाजो आ गया है और हम असलाना इसकी कोई 50,000 टन जो है इसकी पॉड़क्शन करते हैं लेकर आप देखा यह गया है कि जैसे ही बहुत एक नाम लेके गया उसके सब वक्र के साथ सब बहुत डॉन भी आया है और इसका जो एक नाम था वो नार जो है यहां पर डॉन फाल की तरफ गया ल तो आजने महीं ऑग को लेकर चलेंगे मुगत लागों के अंदर और हम उनसे काम किया जाता इस ह法े से हम डिप्षयर माहःीन से बात क्ेरिए और हम मुगत रूखक्सान से बात करेंगे इसकी प्राब्लम से बात करेंगे और किन फार्म प्रैक्टिस को लेके हमारा फार्मर जो है आज अनार की फी पैदावार बेहतर कर रहा है और इसकी जो है अपनी इनकों भी बेहतर करता है आईए उसे बात करते हैं अजमें असलाम यारिकंसराम वालैकम अस्ताल इशच जिया दिलने किया है आख्या breaker आटेव करनार ऑफ चाहिछ के अमने विछकर की के मैं काना teeny की क्षैर आपवर यह अबाद किया था तो उसके नाम से जो है उसकी मुनास्बब से इसका नाम है अलिपूर 1862-1862 में इसको तहसील का दर्जा मिला अलिपूर को तो इसमें एक तारीखी कस्ब है तो अलिपूर में अनार के बागात आम के बागात बगू गोशा यह बागात बहुत है तो यह जो अनार की हिस्ट्री है इस पे मैं काफी कम कर चुका हूँ मुक्त प्लेवेस पे आल्टी कालपी लिगता रहता हूं डिस्टे गस्टे आराफ और मुदफर गालें 1929 के मुताब यहां अलिपूर में जो अनार के बागात हैं यह हिंदू होने लगाए थे यह कौँ से सांके बागात यह नंटी के अघाज में यहां पर कोच हिंदू थे जिनके नाम उब जाबी तक याद है इधर पास एक नाला है चंदरुभान नाला वह मुखी चंदुभान एक बहुत क्याम पाकिसान से पहले से जो लगाए गए थे वो अब तक भी मौजूद रहे हैं फिर अबादी जो बरती गई आसपास में फिर वो साइटेंग बनती गई तो अबादी हो गई तो पराने बागा तो खतम हो चुके हैं तो लेकिन अबो खेर शहर से दूर दूर कुछ बागा अंग्रेजु के दाओर हकुंबत में ये बरतानिया तक गिफ्ट के तोर पे भेजे जाते थे ये मैंने एक लिबरेरी में बुक में पढ़ाता ना एक आल्डी काल्बियसा बाले से पढ़ाता तो ये जैका मुन फ्रेद रखते हैं एक तो जैका और इसकी बरदाश्त का वा बहुत ही कामजाबी से उगाया जा रहा है तो पंजाब में जाब अनार की कास्ती बात करते हैं तो उसमें आप देखें के पंजाब में जो है ना बहुत सी जगों पे बड़ा अच्छा सक्सेस्फुल ये कामजाब हुआ इसको लगाने में लेकन अगर जी इतना कामजाब तो अभी जो जग्या जे क्लाइमेट चेंज आई है इसके जिसने एसको प्रोड्क्शन को काम किया है यह अर बहुत होसकती जो है मेन वज़ाइब कैकर में में मजाब गफ। बैजितनी की बीमारी घराथ को अग्शे हैं या माकाम जीमितार हैं वह अपनी आपके तहट कोई जुगार वाले तरीकों से इनकाहल निकाल लेते हैं, ठीक है, बाकि कोई इस पर प्रापर रिस सार्च जो नहीं हुई, इस वज़ा से यह जो अलीपुर का अनार जो है, इसको बहुत ज्यादा नुकसान परता है, ठीक है, अब इसका जो पाकिसान में जैसे प्रूनिक उनक के लिए बहुत जुरूरी होती है, ठीक है, जबके यह मकामी किसान जो है, यह पुराने तरीकों से जो बगात काश करते आ रहे हैं, यह प्रूनिक नहीं करते हैं, आप देखें, यह एक लक्रियू का गुच्छा बना हुआ है, यह देखें, अगर यह पर यह दो फाल दिखाता हूं, अब इस पर देखें सूरज की लाइट का असर है, इसकी स्केन जल गई, इसका रेट मुतासर हो गया, इक तरफ से ठीक है, जहां से लाइट परी तीक है, वह प्रूनिक जल गई, अंदर से इसका रस भी मुतासर होगा, दूसरी किसी है कि यह हमारा बहुत बड़ असर था अगर यह प्री पॉर्टिशन पाक्सान में अलिपूर जो है, यह हब था नारो का, अब अगर गॉर्मेंट इसके पर तवच्छों नहीं दे पा रही तो क्या मकामी तोर पर को ऐसा अधारा जैसी एंग्जियों को ऐसे लोग हैं, जो दो चीजों पर बात होनी थी तो जै किस दिपार्टमेंट में का बात करनी थी अलिपूर के वाले से इसकी जो पहचान को जो खत्म हो रही है इस अवाले से मैंने कुछ आवाज उठाई आज लिखे तो वो मीडिया से जो है मुख्तलिफ चैनल वाले दोस्तों ने अलिपू पर वो किसानों में डिस्टीबूट करेंगे ताके सिहत महतुप पाउदे फिर काश्ट होंगे तो भी मार उसे मुचा मुम्किन हो सके लेकिन फिर वो फिर कागजु में ही पतनी का में पहुंचे ठाप हो गया काम प्रैक्टिकली उस पे कभी कोई अमाल नहीं हो अच्छा तो अब बताईएगा कि यहां का जो अनार है क्या इसी जगह तक महदूद रहा या फिर वाकी पंजाब के अरियों में भी यहां से डिस्ट्रिपूट हुआ यहां से सबसे पहले जो फैला वो अलाबाद तैसील लियाकतपुर का इलाका है तो वहां तक और उसके बाद पिर बहावल नगर हरुनाबाद काफी सारे यू समझे आसपास के जो दो तीन डिस्टिक तक जो है ना यह अनार फैल चुका है अच्छा इसकी एक खास बात यह के अब अलाबाद में काश किया गया अल्याकतपुर में वहां पे इसको कोई बीमारी नहीं थी दास-पंद्रह साल अच्छा इसकी परफामन जो है वह काम उतासर हो जाती है बिल्कुल आचा यह बताओं जैसे यह अगस्त के फस्ट वीक से लेकर यह सितंबर पूरा इसकी जाके के हवाले से और इसकी बर्दास के वग्त के हवाले से आपको तीन वरैटियु की तर्वताता हूं सब से पहले कर नथार जो है वो मिक होता है ऐसे आपको एक एक आप मैं अधर ढूयह पिंकनार है यह तीजिण के टना ऐसका नथा सुफेद सिट अगर इस बन ऊधर एक और मिफशन के लिश्ख दान के वोन आए देक लंधिनी का अट्शक है पार प mirth हो गया है दिगर फलों के आप एक्जमपल लेके ना जो अगेती मार्कीट में आते हैं जैका हो या ना हो कुछ भी वासाइज अचा हो वो चारे ले ले लेते हैं इसके बाद जो है जो है जोलाई से सितंबर के आखिर तक रहता है यह चिटा का अगिए ठीक है इसका दानावी सुफैद और इसका जैका मीठा होता है सब से ज्यादा काश्ट इसकी है कि संदूरा के इससे कुछ कम है यह अगास्ता और शिकम वारता के जो है मजू रहता है इसके लावे तीसरी वराइटी है काले हार वारेटी वह आम तर पर शौकिया लोग गाश करते हैं अभी गमर्शल मेरे ख जाहिन बने हुए किसानों के भी संदूरा और काफ़ी काश करने हैं हाला कि उसका मुन फ्रिद जैका है ला उसका स्केन का कलर ऐसा ही संदूरा से मिलता जुलता होता है ऐसे लकीरे होती है इसके दर्म्यान में उसके दाने के अंदर जो गुठली होती है वह पिंक कलर के हो जाहिए दान उपर सुफध होता है तो आधर से वो दर्म्यान से वो नज़रा रही होती है उसकी पन्क जो गुठली होगे है उसका जैका एक्स्टर स्वीट हो गया और चिटा काफ़ी नर्मल स्वीट वो एक्टर स्वीट है और खाये तो मुन में ऐसा जैसे वह शहद जैस की वह तासीर सुनता है आप हमें ये बताईए कितने प्लांट यहां प्याप तगाता है रिवाइती तरीकों से 200 प्लांट फी एकर यह कास्ट होते रहें पहले लेकिन अब जिन लोगों ने दो सुकी बज़ाए 300 यह 400 प्लांट फी एकर कास्ट किये हैं तो उनके तजर्बात तो बेहतरी इंसाभी है के अब का अब है कि अ कि आपका ये जो अलिपूर का अणार है अब यहां पे और नई जमीनों में जलग रहा है वह बेहतर परफॉर्म दे रहा है हाँ और जो जो पराणे होते हैं पंदाबी साल के बाद्धा फॉर्फॉर्म है ओं बिमारियों का श करें पर फाल फाटने की बीमारी जो है वह अगयती लगती आप अधिया तो इतना चोटे साइज में इस पर बैमारी का हमला होता है फाल पाट जाता है कि अपने नाजमी को पता है कि जो जो प्रेक्स आते हैं अनार के अंदर ये बहुत इंप रिपाटन बात है कि सबसे ज्या तो उसकी क्या पिर हम इसके लिए क्या प्रिकाशिस करेंगे क्यों सी इस बुमारी के लिए कौन साइस का लाज़ आप यहां पर कर लेते हैं किसी ने कोई मख्यों के फंदे लगाए होते हैं तो कोई जैसे यहां पर खोश को गोबर को आग लगा दी कोई धुआ फेले इधर से इसकी वजुहाद क्या है कि यह क्यों प्वाट की हुजाता है महकमा जहराद के दफ्तर में सेमिनार हुआ थो उसमें से वहां पर एक रिशार सकालर आए थे वह अनार पर काफी काम कर चुए हो बहावलपूर में तो उन्होंने कहा था कि हम जो 10-15,000 नए पाउदे तियार करेंगे अनार के तो वो इस हिसाब से होंगे कि उनको यह जो जो पहले बिमार शुदा जो है यह फादे यह खतम हो जाएंगे अब मैं आपको मिसाल लेता हूँ ना फर्ज करें इस पाउदे से हम अगर नर्सरी तियार करते हैं यह देखें यह फंगस लगा हूँ उनको यह डैमेज ब्रांचे जो है अब यह देखें यह दर्मयान से कि आगाल था जब कि वह जो पौौध मातरात तरह में तियार उसे सिर्फित करने थे नहीं से इसका मतल एको ब्रूदेद एकर को से त्रीकू यह काश्ट होते रहें पहले लेकिन अब जिन लोगों ने दोसु की बजए तीन सो या चार सो प्लांट फिये कर काश्ट किये हैं तो उनके तजर्बात बेहतरीन साबित हो वैसे के जैसे यह पौदा है ना इसके बहर कोई च्छाओं नहीं है इसलिए बहर का फाले इसका मुत कुदरती तोर पर फिरू बीमार उसे महफूद रहता है यह जो ज्यादा अफी एकल ज्यादा पौदे लगाने वाला जो तजर्बा है यह काफी काम्याब हुआ है लेकिन अभी जो पूराने बागबान है उनको इस तरीके पर कैल करने में कुछ वाक्त लगेगा अभी जो अभी जो पूरे पाकिसान में जो पंजाब में आर की काश के वाले से फेमस हुआ और फिर इसको डिकलाइन भी आया और दबारा जी अगर हम जब तक फार्म की बेहतर मैंजमेंट नहीं कर पाते इसकी बेहतर पौदों की स्लेक्शन नहीं कर पाते उस वक्ता इसकी जो अना आपने पंजाब के अनार को दोबार अपने पेरो पे खड़ा तर पाई है कि मेरे साब मजूदा कमांडर रेटायर रेटायर शुमियम अख्तर साब इसी दर्ती के स्पूत हैं मांडर साब बहुत एक्सपार्ट है इन्हों ने चुकि अपनी जो अबाई जमीन थी आफ्र र आपने अनारों के ओपर भी इनका एक बहुत बड़ा काम है तो इनको हमने थैंक्यू वारी मच्छ अपने जाइन किया कि आपके इस अलाके की जो पहचान थी इसको हम किस तरह दबारा अपने उसी स्टेटस पर ला सकते थे तो सबसे पहले बताहिए कि यह जो अनारों की ब अनारों के अनारों से फात्म होगा जी बहुत शुक्रिया तारिक तरवियर साब सबसे पहले तो आपका और आपके चैनल का कि आपने इस अरिये के अंदर आप आए और इस पैसली अनार जो हमारे इस तैसील की शान थी और अलीपूर का अनार जो है वो बड़ा मशूर था मेरे से पहले और आरिफ साहँ ने बताया कि यू के तक बरतादिया तक आख़र तरफा जाता था लेकना अस्टा अस्टा इस्ता जो ही डेकलाइन की तरफ चला गए सबसे पहले तो ज़ोत यह है कि दिए किसी भी अनार के पौदे के लिए वो उसको दिया जाए तो आप मारे नाजरी को बताएं के कौन सी फटिलाजर कितनी मगदार में हम इसको देंगे वो तो जब आप जब आप सोईल टेस्ट कराएंगे और उसमें से उसकी मिक्दार आएगी यह वेरी करती हार लैंड के लिहास देना वी अफोर इन खादाने एप इन उसको देना है और फ़रे खें थाम।ंक पि Detail करों एट है और वामारी की बात और ओंकार पर तो फुट फ्रूट फूटी आप हम उसकी घ्याप ए और इसको प्रण ईहरोंबेमावियों के लिए खलेग को चाहएँ खाई भी और सुन तो फूट फ्लाइ के लिए इसके उपर जो रिक्मेंड़ सप्रेस थे वो नहीं किये गए जुरुत इस बात की है कि इसके उपर रिसर्च की जाए इसके उपर देखा जाए उस फूट फ्लाइ को स्टडी किया जाए और फिर उसके मुताबिक जिस रहा बाकी फसलों के लिए करेस्त कि लिए जो बनाए गए इसकी वोग फूट फॉट फ्लाइ के लिए किया जाए इंब वान वन फुर्ट फूट फॉट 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 फॉए और बाकी डिजीज का ऐलाज फिर से डिस्टंस थे देखर देश्टनस अब हाई डेंस्ट्टी और अल्टरा हाई देंश् पर अगर हम अल्ट्रा हाई डंस्टी के ओपर जाएंगे सर पौदू की ददाद कम होगी हर साल इसकी प्रूनिंग देखे दो बाते में कर रहा हूं एक डिस्टस बिट्वीन दी प्लांट्स एंड रो टू रो हैच रो सिस्टम की तरफ हमें जाना पड़ेगा जो के स्की एस म मैंगो के अंदर आगे है स्मार ट्री सिस्टम मैंगो के अंदर आगे हैं बड़ा काम्याब सिस्टम इसके अंदर भी आना पड़ेगा हमें नंबर आफ प्लांट्स ब्राने पड़ेंगे हमें इसकी प्रॉपर प्रूनिंग करनी पड़ेगी फिर इसके ओपर फंजी साइड मिर्में रवाने का मेरे ऎन जो थो गराज मेरें जो है कि अगर वें अगर में एक वी भाँ प्र jullie है system के शायर शायर है चाहर श्यूजाबादी उसकी नजम का पहला शेयर में आपकी बनाट को .. श्यू मेहनत कर से मेहनत नसे झाने खुड़ा जाने ONE पहले मेनत कर लें, ये पैगाम है, देखें, हमेरे जैसे लोग जो के 30 साल सर्विस में रहें, बड़े बड़े शेरू में रहें, वे वो हम अब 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 आपनी फार्मिंग में आ रहें हैं न स्थर्, ये इस बात की दिलील है। तो लोग इसको बड़े शौक से खाते हैं, बड़ा फेमस है। तो इसकी इंपॉर्टस क्यों है अनार की इतनी ज्यादा, इसकी नुटेशन वैल्यू के वाले से है या इसमें कोई और भी फैक्टर से इंवाल है। जाता है कि अनार के दानों में से एक दाना जो है वो जन्नत का दाना है। अगर आप एक अनार खा रहे हैं तो आप ये यकीन कर लें और इस बात मेक्शूर कर लें कि आप जन्नत के दानों में से एक दाना खा रहे हैं। दूसरा ये इसको अगर आप खाएं तो ये ठंड़ तासीर में ठंडा है तो आपके स्टमक के लिए ठंड़क चाहिए आपके जिगर के लिए लीवर के लिए ठंड़क चाहिए ट्रडिशनी तोर के ओपर जो यरकान के और हाइपटाटस के जो मरीज होते हैं जैसे हम उनको गन्य कि गडेरी और और दूसी चीजें फालसे का शर् कर दो खाएब कर दो आपके स्टमक में जाएगा और जब यह स्टमक के अंदर जो इसके अंदर वो घुड़क तो आपका स्टमक जो है बोड़ाइजेस्ट अच्छा करेगा और मेदे की बामारियों से ये बहुत नजाद देता है लीवर के लिए बहुत अच्छा है इसके के अंदर तमाम के तमाम जो आपको मिनरल्स चाहिए वो इसके अंदर मज़ूद हैं जिसको जितनी मुकदार के अंदर अनार मुइसर हो सकता है तो अल्ला की नेमत में से नेमती होई इसको जरूर खाएं मैं आपके तारिक्तार आज़ और एक बात शोर करूँ जिए जो मैंने को को कि उनका ये यकीन था कि ये जन्नत के पौदू में से एक पौदा है और अनार जन्नत के पौदू में से एक पौदा है असर इस बात के यकीन और मेरी बात याद रखें सर कि इस मुल्क की सर्वाइवल और इस मुल्क की जो प्रास्पेरिटी है वो जरात के अंदर पेना और में बड़ा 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 पुरुमीद हूँ और स्पेशली जो यह अभी इनिशेटिव लिया गया चीफ अवार्मी स्टाफ की तरह से और इसके अंदर जो आर्मी इन्वाल्व हुई और कॉर्पेट फार्मिंग और इसके अंदर नई मैनेजमेंट प्रेक्टिस जाए आएंगी बेस्ट फार्मिंग प्रेक्टिस जाएंगी बेस्ट फर्टिलाइजर एंगी और इंशाला आप देखेंगे अल्ड़ा आप मारी जिंदगीं के अंदर अगले दो-चार साल के अंदर हम बड़ाव प्लस बैलश ब्लकु ठीक देखे यासे अक्मान्डर साब ने भ कुछ से उसके बड़ी वज़ा नहीं है कि हम अनार को दबारा अपने पंजाब में इसको ला सके तो अभी हम आपको दिखाते हैं कि इसकी जो नर्शी के हवाले से भी हम आपको बताएंगे किसका पौदा कैसे तैयार करना है एक प्राम इंदर यह प्रमीनेट अउन्हों का न कि मेरे साथ अभी माजूद हैं यह साक हैमत असाक हैमत जो है ना यह बड़े नर्सी एक्सपार्ट है साटिफाइड नर्सी के ओनर हैं इसे बात करेंगे अनार की मुफ्तलब राइटीस के हवाले से और इसे हम पूछेंगे के पंजाब में कौन कौन सी वराइटीस जो है इनोंने सक्सेस्फल की हैं और कहां कहां तक इनकी जब वो गए हैं साक साथ थैंकिव अर्माज जी अच्छा जी बताईए कि आपके जो नर्सी है उसका नाम किया सब से पहले बताईए मेरे नर्सी का नाम है ग्रेंगार्डर नर्सी जो कर डिस्ट ल अनार के सब सबस्वाइब के हैं और कि पंजाब के साथ में अच्छा और जेख अप से आपने यह चीजें जो है लगाने शुरू की और यहां पर सब्सक्राइब कितनी यह उन्हों प्राइटीज कि यह मैं दो जार निस से काम करना शुरू किया था टो जब यह इनिसलिए म जो एक बच्चा स्कूल में जातास इसनार को पढ़ा हो रैड कलर के अधार से ही समय हुआ लुकी आफ मैंने अनार के हृषे साथ इसे उसका माइध से होता है तो मैंने अनार के अगद उसका अगलाया है। जी बिलकुल मैंने चार एकड़ पे मैंने खुद अपना बागा अनार का लगाया अपने पास और डजर्टी एरिया जो के मतलब बेहतरीन प्रड़क्शन दे रहा है और सबसे इंटरस्टिंग बात यह कि अनार जो है यह सहरा में बड़ा बेहतरीन प्रड्यूस होता है और द है जिसरे से ग्ता हें लाग जाता है तो यह थाख सरथ से यह और ऑफर शाल रुब्र तक पाल एकर की कर सकते है तो आवरेज बाग जो हुआ जो बहुआ है है तो इस मतलब यह किसी जो इनकम है वो डिपेंड का थी आप यह इसके अट्छी वराइटी और उसके मेनेजमिन तो राइटी सकॉन परक्मेंड करें आपकी लोकल राइटी जब पास है अलिपुर प्रसिका डूर अपके बाद करें डियाओ इसके अलाव अलिपुर के परल पाकिस्तानी में से और आप गुलाभी आप समयते हैं कि बड़े इची प्रफार्म कर लिए पाकिस्तानी व्रैटिव में सब अगर पंजाब के हवाले से देखा जाए और ओवराल डिजीज रिजिस्टेंट कितना है वेदर रिजिस्टेंट कितना है वो एंजल रेड युए स पाकिसान वे सिर्फ दो वागात हैं जो एक साल के बाद कमर्शल इंकम देने लगते हैं एक उनमें से अनार और दूसरा पपीता एक बहुत संसेटिव किसम का बाग है वो उसके कंपरिजन अगर इसके साथ किया जा तो इसकी अरली स्टेज पे और एक मतलब ए उसकी बहुत जादा क्यार नहीं करने पड़ती प्रडक्शन अची देने लाग जाता है तो आपका जो आपका जो आपने बाग लगवाया पंजाब में कहां पर लगा हुए इस टाइम जो बड़े बागात है एंजल रेड के में में है एक बाग इसके इलावा चिश्टियां में भी एक जो आपका क्लाइट क्या अभी पैसे कमा रहा है वह आठ लाख रुपे पार इकट से कमा रहे है तो आपकी जो नर्सी है उसमें अगर बताएं तो एक टाइम में कितने पौदे जो है ना देने की कितने पौदे कर अदर करते हैं तकरीबन साथ से सतर जार पोदा एन्वली क जो पौदे प्राइस तक यह तो बहुत बड़ा बिसनस है कि अगर आप एक लाग पौदा थार करते हैं और डेड़ सोर दो सुद पर करते हैं तो क्या आप फार्मर को रिगमेंड करते हैं को आपने खुद की अच्छी नर्सीन अंस तरह आपने बनाई उस तरह बनाएं उस अग्जेकली बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए कि बागबान जितने भी हैं को चाहिए कि अपनी नर्सरी कुछ तियार करें उसमें यह होता है कि आप सेलेक्टिव प्लांट लें जो प्लांट जो तुरू आट अची प्रड़क्शन दे रहा हो डजी जिस्टेंट हो उससे आप क कौं कौंसे सलिस्ट जो हैं वो रहे ग्लाओव को आफर करते हैं उसके बाद प्लांट ने के बाद कि आपकी नंके साथ होता हैं को दोर डेक dá perduकरते हैं है किसे और अपकी जिश नर्सी तोिक्टिव मैं में तो बागवान हैं भुद हमारी इतनी चुकर पाकसानमे ये बढ़ी है माइने प्रॉब में जा इस प希望 करें launcher मंगों पर बात करें अगर सिट्र्स पर बात करें इससने जो है ना जो मुझुड है जो बँड़ी बड़े झीस तो अनार के अंडर उस तरह कि प्रॉमिनेटर लोगों का नाम नहीं है तो आपने इसको हाथ डाला है जी अनार के हवाले से क्योंकि मैं जैसा कि आपको बताया का मेरा फेवरेट फूर था अनार तो अनार को इसलिए मैंने काम करना शुरू किया और अनार मैं जिस चीज में भी आपको शौक होता है तो फिर जैसे कि हमारे सिटरस के वागात था जे जासे करें किनू लुदाए को पूरे साल की कराँ जबके अगर हम अनार की तरफ देक्ष अनार हमारा जास्त थी टु फूर मंथ कि गराफ है तो आप कितने पोदे कमैंट करते हैं अपने осьुपंध को अनार के पारिकर ये मैं करता ह प्रचाइब बाइड है इसमें इसमें आप ब्रचाइब अन्मोस्ट एक पॉद्धों कि दिए पाकिस्टानी जितनी भी राइटी जासे के अंजल रेड है च्छोटी हाइट में ज्यादा प्रड़क्शन उसके प्लांट फ्रॉट्निंग क्वालिटी यह ची आती है और सब्सक्राइब बिल्कुल सब्सक्राइब जैसे जो बचे हमारे यह बड़ा स्रमाया नों देखे बड़ी इन्होंने ना सिर्फ पाकसान की जो रैटीस थी उनको डाकुमेंट किया साटिफाइड नर्सी बनाई बले किसके साथ उन्होंने अठारा व्रैटी जो इंटरनेशनल पौदा है इन्होंने पाकसा में मतारफ करा है और आज इनके जो लगाएगे पौदे जो हैं इनके लगाएगे जो बाग है वो बहुत अच्छा जो है ना फार्मर को मनाफ़ा दे रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि ऐसे बच्छों को हुसल अफजाई करनी चाहिए इनको आगे भी करेंगे ऊफ्टार पिद्द करेंगे अब जो यह अनार्व यह जो इसकी कितनी कता गर्री आप बनातें इसकी मुख्तलिफ होती है काटागरी बिमारी की वजा से यह भड़ा ते जा निशान और प्र अलांग कर लेते हैं और साफ जो नार रहोता है जैसे जिसको हम एक तो कहना मती शेरr में हैं तो जो आपका लेक्टी गां देख ञेटेंज को भी फिर chuckड मने ये का पनाते जो एक सब्याद डाना ओगारा बनता है ये इसको नार दाना की तो नार दाना बादें तो नार दाना भी तो बड़ी अच्छी महिंगी आउid यह बड़ी अच्छी बात है कि जो हमारी कोई भी चीज जो है ना काइनात में वह जहां पर बिलकुल राइगा निए जाती है उसकी बिदिफरेंस चीजे बना दी जाती है तो अभी आप डेली पिकिंग हो रही है आपकी यहां पे जी डेली पिकिंग होती है है साड़े 300-400 प्रेटी कि और कौन कौन से शैरों में जारी है आपकी यह अनार मुलतान जाता है इसके इलाव फैसला बाद लाहूर जाद सारह जाता हमारा जो अनार होता है यह लहूर की दर जाते हैं तो जिस टाइम में कभी इसका मार्कीट में कराइस कम चल रही होती तो अ कर लेते हैं यह कुछ दिन फ़ीन हम सबर करें दोगारेघे भी सटोर कहा पर कि पिक करते हैं इ। कौड स्टोरजें क slippers कोल्ड स्टोर में कि देएर ताकि लो ही रहती है नहीं तक हम华गा तक हम रखते हैं यह एक पर छाब अच्त है है कि अपने सेव को तीन चार महीने के लिए कोल्ड स्टोर्ज में रख लेते हैं अनार भी उसी तरह एक लॉंग लंबी अर्शे के लिए कोल्ड स्टोर्ज में चला है बेतरी बात किया है नाजरी देखे अनार हमारे मुलक का बहुत ही एक एहम जो फूरूट है लेकर यह बड इसके उपर बहुत सी मैंजमेंट है इसमें कमी की वज़ा से पंजाब में अनार उस्तरह नहीं पा रहा है तो अगर आप बात करें इसके लिए लेकर जाएं तो आप देखें के कसान जो है हमारा फी एकर पैदावार में इसको बहुत आगे लेकर जा सकता है अगर वो इसकी की फार्म मैंजमेंट को बहतर कर लें और इसकी जो मारियां है वो को बहुत बड़ी बेसक जैसे अब मारे प्रोग्राम में हमने बड़ी मुफीद मालूमात के वर भी मारे दोस्तों ने आपको दी है कि किस तारे मारियों के उपर हम काम जाबी के साथ कब उपा सकते हैं तो काम जाबी, किस तारे मारे प्रोग्राम में हमने तो अंफय में मुफीद को प्रोग्राम याद धू Best 5000 D